ये लोहे के पाइप का बचा हुआ टुकड़ा है। पता है ये क्या है? ये है नलकूप के पाइप का बचा हुआ टुकड़ा। ये कई सालों से हमारे घर में ऐसे ही बेकार पड़ा हुआ था। मैंने आज सोचा कि क्यों ना इसका एक बेहतरीन गमले का स्टैंड बनाया जाए। मैंने जब इसको देखा तो इसमें बहुत ज़्यादा जंग लगी हुई थी। मैंने इसको निकाला और उसके बाद मैंने इसे रेतमाल पेपर से बहुत अच्छी तरह से इसको साफ़ किया, लेकिन फिर भी इसमें बहुत ही ज़्यादा जंग लगी हुई। तो उसके बाद मैंने कपड़े से इसे अच्छी तरह से साफ़ कर लिया।
उसके
उसके बाद हमने इसकी पुताई की। जी हाँ, लेकिन इसके लिए हमने कलर डिस्टेम्पर लिया था और वो भी डार्क रेड कलर का। हालांकि पहले कोट में इसमें बहुत अच्छा कलर नहीं आया, लेकिन फिर भी हमने सिर्फ इसमें एक ही कोट किया है। उसे करने के बाद हमने इसमें ब्लू कलर से छोटे-छोटे फूल बना दिए हैं जो देखने में बहुत ही आकर्षक लग रहे थे। अगर आपके घर में भी कुछ इस तरह से खाली बर्तन है, कोई कबाड़ है, तो आप उसमें भी अच्छी तरह से साफ करके कलर कर सकते हैं और अपने मन चाहे डिज़ाइन बना सकते हैं। मैंने ईयरबड की सहायता से इसमें कुछ इस तरह से डिज़ाइन बनाई और उसके बाद हमारा गमले का स्टैंड बनकर तैयार है। अगर आप भी इस तरह की कुछ क्रिएटिविटी करना चाहते हैं तो इस बात का विशेष ध्यान दें कि जब आप इसे साफ कर रहे होते हैं तो इसमें छोटे-छोटे लोहे के कण निकलते हैं जो आपके हाथ में भी लग सकते हैं। इसलिए जब भी आप इस तरह के काम करें बहुत ही सावधानी से करें। और हाँ, एक ज़रूरी बात, अगर आप ऑयल पेंट करना चाहते हैं तो इसे बहुत ही ज़्यादा साफ़ करने की ज़रूरत है। बाकी अगर आप डिस्टेम्पर पेंट करना चाहते हैं तो इसे कम साफ कर कर भी हम अच्छी तरह से इसे बना सकते हैं। ये बनने के बाद कुछ इस तरह दिखाई दे रहा है और उसके बाद हमने इसके ऊपर नास्टर्टियम की बेल वाला गमला रख दिया है। वीडियो देखकर बताइए कि ये कैसा लग रहा है। अपने garden को खूबसूरत बनाने के लिए छोटे-मोटे उपाय, छोटे-मोटे टोटके ज़रूर करते रहें। फिर किसी नई वीडियो में आएंगे, तब तक के लिए नमस्कार। आपको हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching.